मोदी की गारंटी है 80 परसेंट डिस्काउंट से जिसका लाभ मध्यम वर्ग गरीब को मिल रहा है वो मिलता रहेगा। मोदी की गारंटी है कि किसानों को जो सम्मान निधि मिल रही है वो सम्मान निधि चालू रहेगी, ताकि विकास की यात्रा में वो ताकत के साथ जुड़ जाए। गरीबों को पक्के घर देने का मेरा अभियान है। अगर परिवार बड़ा होता है, नया परिवार बनता है, पक्के घर देने का मेरा कार्यक्रम जारी रहेगा।
तो आज मैं आपको इस वीडियो में चीनी का बिजनेस बताने वाला हूँ कि आप चीनी का बिजनेस इसको अलग अलग राज्य के अंदर अलग अलग नाम से भी जाना जाता है। इसको शक्कर भी बोला जाता है। गुजरात, राजस्थान, मध्य प्रदेश, पंजाब, हरियाणा, इन राज्यों में इसको खांड भी बोला जाता है। तो दोस्तों आप खांड भी इसको बोल सकते हैं। खांड तीन प्रकार की होती है दोस्तों। वैसे दोस्तों वो अलग खांड भी होती है जिसको गुलगुल खांड भी बोला जाता है, अलग अलग कई नाम से जानी जाती है, अलग अलग काम भी आती है। कुछ ऐसी खांड होती है जो पशुओं के लिए भी काम आती है, कुछ ऐसी खांड होती है जो इंसानों के लिए भी काम आती है, कुछ ऐसी जो खांड होती है वो दवाई के अंदर भी काम आती है। लेकिन जो रेगुलर चलने वाली जो खांड होती है जो हलवाई में काम आती है सबसे ज़्यादा, और उसके बाद में चाय के अंदर काम आती है। तो दोस्तों खांड की जो उत्पादन है वो सबसे ज़्यादा यूपी और महाराष्ट्र के अंदर किया जाता है। उसके बाद में अलग अलग राज्यों में उत्पादन किया जाता है, लेकिन कम मात्रा में किया जाता है। तो चांद जो खांड के प्रकार है तीन, वो सबसे मैं बता दूं कि एक खांड नंबर वन होती है जो सबसे बड़े दाने की चीनी होती है, तो उसके बाद में होती है जो मीडियम चीनी होती है, और उसके तीसरे नंबर दाने की जो चीनी होती है, जो आपने चीनी को देखा होगा सबसे छोटे दाने की चीनी होती है, मार्केट के अंदर आपको मिल जाती है। लेकिन दोस्तों इसमें चीनी आपको कौन सी खरीदनी चाहिए और आपको कौन सी चीनी का व्यापार करना चाहिए, तो आप किस राज्य के रहने वाले हैं, अलग अलग राज्यों के अंदर ये अलग अलग चीनी चलती है। कुछ ऐसे राज्य हैं जहाँ पर बड़े दाने की चीनी चलती है, कुछ मीडियम चलती है, और कुछ ऐसी होती है जहाँ पर सबसे छोटे दाने की भी चलती है। लेकिन दोस्तों सबसे ज़्यादा आप कहीं पर भी जाएंगे तो ये जो मीडियम चीनी है ये सबसे ज़्यादा चलती है। तो आपको मीडियम चीनी का ही व्यापार करना है, क्योंकि आप जब भी चीनी खरीदेंगे, अगर आपने गलती से भी कोई भी दूसरा अगर माल खरीद लिया है तो दोस्तों वो उस माल को आप मार्केट के अंदर नहीं बेच पाएंगे, क्योंकि वो मार्केट के अंदर बिकता भी नहीं है। तो दोस्तों आपको चीनी का व्यापार कैसे करना है, कुछ लोग होलसेल का व्यापार करते हैं, कुछ लोग रिटेल का भी व्यापार करते हैं। जैसे कि कोई भी अगर किराने की दुकान है वो रिटेल होता है। होलसेल वो होता है जो किसी को थोक माल देता है, जैसे कि एक क्विंटल या दो क्विंटल, पाँच क्विंटल या दो टन, तीन टन, वो दोस्तों होलसेल होता है। तो होलसेल दोस्तों सबसे ज़्यादा बिकता है और होलसेल के अंदर पैसे वैसे कम मिलते हैं, लेकिन माल ज़्यादा सेल होता है, इसकी वजह से उनकी जो कमाई है वो कई गुना हो जाती है। तो आपको दोस्तों सिर्फ होलसेल का ही बिजनेस करना है, रिटेल में नहीं करना है। रिटेल में आपको खांड जो अकेले का बिजनेस होता नहीं है, उसके साथ कई और भी चीज़ें आपको रखनी होती है, इसकी वजह से आप ये काम नहीं कर पाएंगे। तो होलसेल बिजनेस करने के लिए आपको सबसे पहले देखना होगा कि आपको कहाँ पर करना है। वहाँ पर आपको गोदाम लेना होगा, गोदाम में माल आपको स्टॉक करना है। उसके बाद में यहाँ पर छोटे छोटे गांव कितने हैं, कितनी दुकानें हैं, उनसे आपको कांटेक्ट करना होगा। उनको ये बोलना होगा कि अगर आपको चीनी की आवश्यकता है तो मैं आपको चीनी दे सकता हूँ, और जो आप माल ख़रीदते हैं, चाहे जहीं से भी ख़रीदते हैं, चाहे मार्केट से या मंडी से, कहाँ से भी आप पहले माल ख़रीदते हैं, उससे मैं आपको दो रुपया सस्ता दे सकता हूँ। तो चीनी के पीछे दो रुपये काफ़ी होते हैं। अगर आप दो रुपये का लालच नहीं देंगे तो आपसे दोस्तों माल नहीं खरीदेगा। इसके लिए दोस्तों आपको लालच देना ही होगा, कुछ उनका फ़ायदा होगा तभी आपसे माल खरीदेंगे। उसके बाद में आपको दोस्तों चीनी मार्केट से नहीं खरीदनी, जो मंडी होती है, हर शहर के अंदर एक बड़ी मंडी होती है, उसके अंदर माल मिलता है, लेकिन वहाँ से अगर आप खरीदेंगे तो आप होलसेल का व्यापार नहीं कर पाएंगे। अब दोस्तों आपको क्या करना होगा, आपके राज्य में जहाँ पर जो मिल होती है, जहाँ पर चीनी का उत्पादन किया जाता है, वहाँ से आपको कांटेक्ट करना होगा। जैसे कि आप अगर यूपी के रहने वाले हैं तो यूपी के अंदर बहुत सारी मिलें हैं, अलग-अलग मिलें हैं, वहाँ से आपको हर ज़िले के अंदर एक या दो मिल ज़रूर है, आप वहाँ से कांटेक्ट करें, वहाँ पर क्या भाव मिलता है, आप दूसरी मिलों से भी कांटेक्ट करें। उसके बाद में आप किस राज्य के रहने वाले हैं, आप अपने राज्य में या दूसरे, चाहे भारत के किसी भी कोने में अगर चीनी मिल है, वहाँ से आप संपर्क करें और उसके भाव में पता करें, तो उसे आपको फ़ायदा ये होगा कि आपके पूरे भारत के अंदर जितनी भी मिलें हैं उनका जो क्या भाव है उस मिल का, या अलग-अलग राज्य में क्या भाव चल रहा है, वो आपको पता चल जाएगा। तो इसमें आपका फ़ायदा ये होगा कि आपको माल सस्ता मिलेगा, कहीं पर भी आपको माल कोई भी महंगा नहीं दे सकता, क्योंकि आपको पता चल जाएगा कि चीनी का भाव ये है। एक या दो रुपये का फ़र्क हो सकता है, लेकिन अगर आपको कहीं आप पहली बार है तो आपको पाँच पाँच रुपये का आपको फ़र्क देखने को मिलेगा। उनको अगर पता चल जाता है कि ये नया आदमी है, ये पहली बार आ चुका है बिजनेस में, तो दोस्तों सौ परसेंट आपके साथ फ्रॉड करेंगे वो। तो आपको ये काम कर लेना है। फिर आपको क्या करना होगा दोस्तों, आपको माल को ख़रीद लेना है। शुरुआत में आपको पाँच क्विंटल माल खरीदे या दस क्विंटल, दस क्विंटल में आप काम शुरू कर सकते हैं। दूसरी बार आपको दो टन, तीन टन, चार टन, पाँच टन, इस तरीके से आपको धीरे धीरे ये काम शुरू कर देना है। तो इसके पीछे आपको सिर्फ पाँच रुपये शुरुआत में मिलेंगे, लेकिन धीरे धीरे जैसे ही बिजनेस, बिजनेस आगे बढ़ेगा आपको प्रत्येक महीने दो लाख रुपए मिल जाएंगे। तो आप अपने ही नज़दीक जहाँ पर मिल है वहाँ से कांटेक्ट करें और आज ही अपना काम शुरू करें।